स्वागत है आप सबों का हमारे YouTube channel Bihar education hub पे। मैं आज आप लोगों के लिए लाया हूँ सब्जेक्ट हिंदी, और इस हिंदी के तहत हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन सी इसमें क्वेश्चन से पूछे गए हैं, और ये क्वेश्चन जो पूछे गए हैं आपके intermediate sent up exam जो 2022 में बिहार सरकार द्वारा कंडक्ट कराई गई है इसके संबंधित, और इसमें जो भी बातें हैं ये एग्ज़ाम में पूछी हुई क्वेश्चंस हैं, इसलिए आप लोग इसे जो है बारी बारी से अवलोकन करें। और हो सकता है कि Final Exam में जो है इसी को ध्यान में रखते हुए आप लोगों को तैयारी भी करनी है फाइनल की, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन जो है हो सकता है कि इससे रिपीटेड हो या फिर इसके आसपास का हो, इसलिए इसका आप लोग जो है गहन अध्ययन करना ना भूलें। चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। पहला क्वेश्चन जो है आपके स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हैं। आ, पहला है बालकृष्ण भट्ट ने कितने निबंध लिखे। देखिए यहाँ पे जो भी क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं सीरियल वाइज है, मतलब कि आ, एक चैप्टर के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, इसलिए आपको सारे के सारे चैप्टर्स को कवर करनी पड़ेगी, कोई एक चैप्टर आपको छोड़ना नहीं पड़ेगा Final Exam के लिए। इसलिए प्रत्येक चैप्टर का अध्ययन करना। लास्ट में जो आप तीन चैप्टर देख सकते हैं वहाँ से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसलिए आपको इसके बारे में ध्यान रखना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन क्या है। ये क्वेश्चंस के हम लोग पढ़ लेंगे और देख लेते हैं किस प्रकार का यहाँ पे क्वेश्चंस आते हैं। बालकृष्ण भट्ट ने कितने निबंध लिखे थे? तो देखिए इन्होंने कितने निबंध लिखे थे, तो इन्होंने लिखे थे निबंध, हाँ, एक हजार के आसपास निबंध लिखे थे। ओके, थोड़ा सा यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन है, उसने कहा था, उसने कहा था शीर्षक कहानी में आ, अपनी जर्सी उतारकर बोधा सिंह को पहना दिया। तो किसने पहना दिया था? तो ये जो पहना दिया था आपका राइट आंसर होगा लहना सिंह। राइट आंसर क्या हो जाएगा? लहना सिंह। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं आगे का क्वेश्चंस। एक सेकेंड, नहीं होगा। आगे क्वेश्चंस हम लोग देखते हैं। जयप्रकाश नारायण विनोबा भावे के सर्वोदय आंदोलन से कब जुड़े थे? तो जयप्रकाश नारायण जो ये सर्वोदय आनंद जो यहाँ पे देख रहे हैं सर्वोदय आंदोलन, सॉरी आंदोलन है, ये कब जुड़े थे? तो ये जुड़े थे उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में जुड़े थे। ओके, थोड़ा सा दिक्कत होती है क्योंकि मैं अभी माउस से कर रहा हूँ, माउस से थोड़ी सी प्रॉब्लम है, थोड़ा सा एक्सपीरियंस हो जाएगी तो फिर मैं ठीक हो जाऊँगा, इसलिए क्लिक जो है इधर से उधर हो रहा है। आप लोग को माइंड नहीं करना है बल्कि सपोर्ट करना है, हो सकता है आगे चल के ये आ, बहुत ही क्लियर हो जाएगी। नेक्स्ट है चार नंबर का, कहता है हारे को हरिनाम शीर्षक काव्यकृति के रचयिता कौन है? रामधारी सिंह दिनकर, भगत सिंह, मोहन राकेश या फिर नामवर सिंह। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका रामधारी सिंह दिनकर। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं छह नंबर में देखते हैं कि सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय ने कितने वर्ष की अवस्था में कविता लिखना शुरू किया था? तो इन्होंने जो है दस वर्ष की अवस्था में लिखना ऐसा शुरू किया था। रोज शीर्षक कविता में मालती के पति कितने बजे डिस्पेंसरी चले जाते थे? देखिए मैं यहाँ पे आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि आपको जितने भी कविता है, कहानी है, सबको लाइन बाय लाइन पढ़नी है, क्योंकि इससे भी क्वेश्चंस लाइन बाय लाइन से पूछा जाता है। मैं आगे दिखा दूंगा किस प्रकार के रहेंगे, तो आप लोग चैनल पर बने रहें। चलिए नेक्स्ट इसमें देखिए सात नंबर में कह रहा है रोज रोज जो है शीर्षक कहानी में मालती के पति कितने बजे डिस्पेंसरी चले जाते थे? ये चले जाते थे प्रातः काल जो है सात बजे ये चले जाते थे। नेक्स्ट है लाहौर षड्यंत्र केस में भगत सिंह को फांसी कब दी गई थी? ये सभी को पता है तेईस मार्च 1931। एक लेख और एक पत्र में भगत सिंह ने किसको पत्र लिखा था? तो देखिए यहाँ पे लिखा था इन्होंने सुखदेव को। नेक्स्ट हम लोग देख चलते हैं दस नंबर की ओर। कहता है ओह मेरे सपने शीर्षक एकांकी के रचनाकार कौन हैं? तो इसके जो रचनाकार हैं जगदीश चंद्र माथुर हैं। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं ग्यारह नंबर की ओर। निम्न में ज्ञानेंद्रपति की कविता कौन है? ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, रा, राइट आंसर हो जाएगा गांव का घर। बारह नंबर देखते हैं सूरदास हिंदी साहित्य के किस काल के कवि हैं? तो ये जो है मध्यकाल के कवि थे। नेक्स्ट कहरनामा किनकी रचना है? तो ये जो कहरनामा थी मलिक मोहम्मद जायसी की रचना है। देखिए जो सुमेरु त्रिशूल विनाशा भा कंचनगिरी लाग आकाशा, यह पंक्ति किस कविता से है? यहाँ पे देखिए ये जो क्वेश्चंस है, जो सुमेरु त्रिशूल विनाशा भा कंचनगिरी लाग आकाशा, ये देखिए आपको कविता से संबंधित है और कविता के लाइन से आपको क्वेश्चन से पूछ दिया गया है। इसलिए मैं कहता हूं कि क्वेश्चन से जो आते हैं कविता और कहानी के लाइन टू लाइन से भी आते हैं, इसलिए आपको लाइन बाय लाइन अध्ययन करना बहुत ही जरूरी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इससे चार पांच क्वेश्चंस रहते हैं, ये भी आपको कवर करनी होगी, इसलिए सभी एक बार दो बार जरूर बुक का रीडिंग दें। तो चलिए चौदह का आंसर हो जाएगा करबक। ये जो सुमेरु त्रिशूल विनाशा भा कंचनगिरी लाग आकाशा किससे है? ये करबक से है। नेक्स्ट है तुलसीदास का मूल नाम क्या है? तो मूल नाम जो है इसका राम बोला था तुलसीदास का। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं रामचरित्र मानस और विनय पत्रिका की रचना किसने की थी? ये की थी किसने? तुलसीदास के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं सत्रह की ओर। कहता है कि नाभादास द्वारा रचित कबीर और सुर पर लिखे गए छप्पे कहाँ से संकलित किए गए हैं? सत्रह नंबर देखिए ये जो है भक्तमाल से क्या किए गए हैं? संकलित किए गए हैं। नेक्स्ट है कवि भूषण का जन्म कब हुआ था? जन्म पूछा गया है, कवि भूषण का जन्म पूछा गया तो राइट आंसर हो जाएगा आपका सोलह सौ तेरह ईस्वी। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं शिवाजी के पुत्र का क्या नाम था? देखिए शिवाजी के पुत्र का नाम जो था ये था इसका शाहू जी। क्या नाम था? शाहू जी था, इसको ध्यान में रखिएगा। कहता है राज्यश्री शीर्षक नाटक के रचयिता कौन है? राज्यश्री के बारे में पूछा गया तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका बी जयशंकर प्रसाद। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं किस नंबर में, सरोज स्मृति शीर्षक कविता के रचयिता कौन है?
सरोज स्मृति के बारे में पूछा गया आपसे, 21 नंबर का सवाल है, राइट आंसर हो जाएगा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। बिहार के उत्तर पश्चिम कोण में क्या है? तो उत्तर पश्चिम कोण में ये भी देखिए, ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं ये भी आपका लाइन बाय लाइन से है, बुक में लाइन में है, और तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चंपारण ओ सदा निराज में ये पंक्ति लिखी हुई है। आप लोग कॉपी जैसे ही, सॉरी किताब जैसे ही पलटिएगा, फर्स्ट लाइन ही है, आपको यहाँ पे आंसर ये मिल जाएगी। इसलिए जो है मैं कहता हूँ लाइन बाय लाइन पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। नेक्स्ट है, विशाल और गहरे ताल को क्या कहते हैं? नदी कहते हैं, झरना कहते हैं, समुद्र कहते हैं या मन कहते हैं? तो तेईस का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। चौबीस में देखते हैं, मोहन राकेश की माता जी का क्या नाम था? बच्चन कौर, राजपाल कौर, हरप्रीत कौर या फिर समरजीत कौर? तो ये तो राइट आंसर हो जाएगा बच्चन कौर। नेक्स्ट चलते हैं, सिपाही की माँ शीर्षक पाठ में बिस्नी क्या और कर लेट जाती है? पच्चीस नंबर, तो ये खेस जो है और के क्या की लेट जाती है। नेक्स्ट छब्बीस, नामवर सिंह ने स्वतंत्र लेखन कब शुरू किया था? तो इन्होंने 1960 से लेकर 1965 ईस्वी में इन्होंने क्या किया था, शुरू किया था। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं, घुसपैठिए शीर्षक कहानी संग्रह के रचयिता कौन है? तो 28 नंबर का राइट आंसर हो जाएगा बी। तो देखिए ये जो 27 है ये भी जो है आपका कहाँ से है, पंक्ति लिख लिख दिया गया है, आपको ये पंक्ति खोजनी है। ये एच डब्ल्यू के तौर पे आप लोग समझ लीजिए क्या है एच डब्ल्यू। आप लोग करके कमेंट में जरूर इसको आ, आ, कमेंट में इसका आंसर आप लोग देने का प्रयास करेंगे। ओके, नेक्स्ट हम लोग चलते हैं उनतीस की ओर। कहता है झूठन शीर्षक पाठ में लेखक की मां मरे हुए जानवर का खाल उतारने के लिए किससे बात करती है? तो इसमें ये लेखक के चाचा जी से ये बात करते हैं। ओके, नेक्स्ट चलते हैं, हंसते हुए मेरा अकेलापन शीर्षक पाठ में नेगी परिवार के घर की बूढ़ी माँ कैसी महिला थी? तो ये जो है आ, किस प्रकार की थी? आ, आपको जो है ये भी क्वेश्चन से आ, थोड़ा सा डाउट है, लेकिन आप लोग जो है इसे बुक को पढ़ के इसको खुद से करनी पड़ेगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, रोमिया रोला का भारत पुस्तक के अनुवादक कौन थे? तो ये जो अनुवादक थे ये उदय प्रकाश थे। ओके, नेक्स्ट चलते हैं, त्रिच पाठ में पिताजी को क्या, क्या काट लिया था? तो ये विशाखा पर जो था ये काट लिया था। ओके, ये जो छिपकली की ही जाति का एक आ, जानवर है जो कि काफ़ी विषैला होता है। नेक्स्ट है, जे कृष्णमूर्ति किशोरावस्था में किसके संपर्क में आए थे? तो ये किसके संपर्क में आए थे? सी डब्ल्यू लीडबीटर के संपर्क में आए थे थर्टी थ्री में। देखिए आप लोग जो है मेहनत करें, सफलता जरूर आपको मिलेगी। नेक्स्ट है, शमशेर बहादुर सिंह के पिता का क्या नाम था? थर्टी फोर, तो इसका राइट आंसर होगा तारीफ सिंह। देखिए आराम से है, शमशेर बहादुर सिंह, शेर शेर का ऐसे भी तारीफ होता है, इसलिए तारीफ सिंह आप लोग इसमें आंसर दे सकते हैं, किसी भी प्रकार के कोई दिक्कत नहीं होगी। शेर बहादुर होता है।
तो इन्होंने बहादुर सिंह लगा दिया और उसकी तारीफ होती है तो उसके पिता का नाम तारीफ। ओके, नेक्स्ट है भूरी भूरी खाक धूल शीर्षक कविता संग्रह किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये जो लिखा गया गजानन माधव मुक्तिबोध के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट है संग्राम का घोष एक जीवन संतोष एक, यह पंक्ति की, देखिए यहाँ पे फिर से आपको क्या कर दिया गया है, पंक्तियों से लिया गया है। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ, मैं एक बार फिर से आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जरूर सभी स्टूडेंट जो है क्या करें, क्वेश्चंस को पढ़ें और ये पंक्ति को भी पढ़ें, कविता कहानी को एक बार नहीं पांच बार रीडिंग दें। रीडिंग से देना बहुत जरूरी है क्योंकि पाँच से छः क्वेश्चन इससे आते हैं। तो छत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा वन, जन जन का चेहरा एक से इसको लिया गया है। सैंतीस में कहता है नौकर की कमीज, नौकर की कमीज शीर्षक जो है उपन्यास, ये उपन्यास है नौकर की कमीज। उपन्यास पर किसके द्वारा फिल्म का निर्माण किया गया है? तो ये निर्माण किया गया था मनी कौल द्वारा। ओके, नेक्स्ट है कवि एवं आलोचक के रूप में हिंदी साहित्य में अशोक वाजपेयी का उदय किस सदी में हुआ था? तो ये जो हुआ था बीसवीं सदी में इसका उदय हुआ था। नेक्स्ट चलते हैं उनचालीस की ओर। कहता है हार जीत शीर्षक कविता में किसको नहीं पता कि कितने सैनिक गए थे और कितने विजय वापस आए? तो इसमें देखिए नागरिकों को ये चीज़ पता नहीं था। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं चालीस की ओर। चालीस के क्वेश्चन कहता है गांव का घर शीर्षक कविता में सहजन के पेड़ में क्या छुड़ाई गई है? तो सहजन के पेड़ आप जब भी देखिएगा, इसके पेड़ के पास जाइएगा, इसको काटिएगा तो एक चपचपा पदार्थ निकलता है जो कि गोंद का काम करता है। तो इसका राइट आंसर गोंद हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग ज्ञानेंद्रपति को किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो इसको जो हुआ था संशयात्मा के लिए इसको क्या मिला था? साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला हुआ था। नेक्स्ट है प्यारे नन्हे बेटे को शीर्षक कविता का नायक अपने नन्हे बेटे को कहाँ बैठाए हुए है? तो इस कहाँ पे बैठाएगा? तो गोदी में बैठाया हुआ था। नेक्स्ट है अधिनायक शीर्षक कविता किस विधा में लिखी गई है? तो ये भी जो लिखी गई है भजन के रूप में लिखी आ, क्या हुआ था, लिखी गई है। कौन सा? अधिनायक। फोर्टी थ्री हो गया। अब हम लोग चलते हैं फोर्टी, सॉरी अधिनायक जो है नहीं होगा भजन, ये गलत हो गया। राइट आंसर आपका व्यंग होगा। आ, कौन सा राइट आंसर होगा? व्यंग होगा, क्योंकि अधिनायक व्यंग्यात्मक कविता है। ओके, याद रखिएगा ये डी होगा, ये गलत है, बी नंबर। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं फोर्टी फोर में गजानन माधव मुक्ति बोध थे, मराठी थे, कौन क्या थे ये? मराठी थे। नेक्स्ट है ऊषा शीर्षक कविता में वर्णित प्रातः काल का नव कैसा था? तो नव जो था ऊषा शीर्षक में ये था बहुत ही नीला था। फोर्टी फाइव हो गया। अब हम लोग चलते हैं फोर्टी सिक्स। कहता है उदिता किसकी रचना है? तो उदिता के बारे में कहा गया कि ये शमशेर बहादुर सिंह की क्या है, रचना है फोर्टी सिक्स में। नेक्स्ट है फोर्टी सेवन, मेरे भैया मेरे बेटे अब माँ को यूं छोड़ ना जाना, यह पंक्ति किस कविता से ली गई है? देखिए यहाँ फिर से आपको मैं पहले भी बताया हूँ, अभी फिर से बता रहा हूँ, कविता कहानी के पंक्तियों से पूछा जाता है, इसलिए आपको लाइन बाय लाइन पढ़नी बहुत ही जरूरी है, इसलिए इसका राइट आंसर मैं लिख देता हूँ, पुत्र वियोग हो जाएगा। नेक्स्ट है, अपने लेखन में किसने बुजुर्ग समाज के चाल चरित्र को बेपर्दा किया? तो देखिए ये जो 48 का है, ये गाई डी मोपासा, ये लास्ट में प्रतिलिपि है इसकी के बारे में यहाँ पे दिया गया, इसलिए आपको लास्ट में जो तीन तीन जो महत्वपूर्ण अध्याय हैं उसे भी आपको पढ़नी पड़ेगी हिंदी में, इसलिए जम के पढ़ें। नेक्स्ट है, पेशगी शीर्षक पाठ में किटोंगा फ्लेवियन की एक बीवी कहाँ रहती थी? ये बीवी कहाँ रहती थी? ये बेंकांगो में रहती थी। क्या रहती थी? बेंकांगो में रहती थी। नेक्स्ट है, अंतोन चेखव क्या थे? अंतोन चेखव क्या थे? ये थे एक रूसी कथाकार और नाटक थे, नाटककार थे। नेक्स्ट है, कामायनी शीर्षक जो है, ये जो कामायनी है, इस शीर्षक महाकाव्य की रचना जयशंकर प्रसाद ने किस किस पृष्ठभूमि में की है? तो ये इन्होंने किया था कश्मीरी शैव दर्शन में की है। कवि भूषण कहाँ के रहने वाले थे? 52 में कहता है कवि भूषण कहाँ के रहने वाले थे? तिकवापुर कानपुर के रहने वाले थे। नेक्स्ट है, त्रिश शीर्षक कहानी में धतूरे के बीजों का काढ़ा किसे पिलाया जाता था? पिलाया गया था तो ये पिताजी को पिलाया गया था। नेक्स्ट है, ओ सदानीरा शीर्षक पाठ में गांधी जी द्वारा स्थापित मधुबन में आश्रम विद्यालय को किसने लिखा था? तो ये जो लिखा था नरहरिदास और उनकी पत्नी के द्वारा ये चलाया गया था, लिखा नहीं था सॉरी, किसने चलाया था? तो ये नरहरिदास और उनकी पत्नी के द्वारा ये विद्यालय आश्रम चलाया गया था, गांधी जी ने उसे यहाँ पे डिप्यूट किया हुआ था। नेक्स्ट है, अज्ञेय जी ने किन भाषाओं में लेखन कार्य किए थे? अज्ञेय अज्ञेय जी ने अंग्रेजी और हिंदी में क्या किया था? लेखन कार्य किया था। तो चलिए आज यहीं तक वीडियो है, अपने दोस्तों में भी जम के भी शेयर करें। चलिए आज का वीडियो यहीं तक, धन्यवाद। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे।